बारी है question नमर 41 की देखते हैं 41 में क्या है इसमें दिया हुआ है कि A, B, C जो है 10 दिन में काम complete कर लिया है initially सब ने मिलके काम start किया लेकिन 3 दिन में क्या है C ने छोड़ दिया इन 3 दिनों में 37% काम हो चुके है तो बाकी का काम जो है A and B ने मिलके किया है हमें बताना है कि Indivisually कितने दिन में काम करें यहां पर आप ध्यान से देखेंगे तो percentage के term में बात कर रहे हैं तो क्यों हम total work को 100 माल ले है कोई दिकत नहीं है अच्छा एक बात बताईए अगर A, B, C जो है मिलके 10 दिन में काम complete करते हैं अभी यहां पर जो ध्यान देने वाली बात है कि A, B, C मिलके जब 3 दिन तक काम किये थे तो आपका कितना हुआ था 37% अच्छा एक और बात समझना है कि 10 दिन में काम complete हो रहा है तो 10 दिन 3 मिलके काम नहीं किया है इसमें से पहला 3 दिन A, B, C ने मिलके काम किया है आखरी का जो 7 दिन है इसमें किवल A, B, C ने काम किया है यह बात आपको ध्यान देना है ऐसा बिलकुल भी नहीं सोचना है कि तीनों सुरू से लेके अंता काम किया है तो अगर तीनों की हम बात करें A, B, C, A इसमें 3 देज में कितना काम कर चुके है बोलेंगे कि देखें 3 देज में लो 37 परतिसत काम निप्टा दिया इसके बाद और कुछ बच नहीं रहे तो बाकी का जो A काम है A प्लस B 7 देज में करेगा आप बोलोगे 7 देज क्यों बहिए 7 देज इसलिए क्योंकि 10 दिन में तो क अच्छा जर्शेक जर्वत नहीं तो यही A प्लस B जो है एक दिन में कितना काम करेगा बोलेंगे कि एक दिन में 9 ईउनित काम कर लेंगा ठीक natin के चांचा टो A P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E.P.L.E. तो C का जो efficiency हो गया, ये कितना हो गया, 10 by 3, तो इसको total काम करने में कितना समय लगेगा, अगर 100 unit काम करने है, 10 by 3 के, तो 10 से 10 पर में चल जागा, कितना जागा, 30 days, तो 30 days में ये काम complete कर लेगा, C का तो काम हो गया, अभी बचा A and B, A and B के लिए और भी कुछ data चाहिए, तो यहाँ पर data दिया हुए, A के 5 दिन का काम, B के 4 दिन के काम के बराबर है, मतलब 4B के बराबर है, यहाँ से अगर हम A by B देखे तो ये कितना जागा, 4 बटा 5 आ जाएगा, बस समझ पा रहे हैं, बल यहाँ से इन दोनों का एड करके, जो आपका सम है, वो 9 आ रहा है, बोलें कि यहाँ 9 आ रहा है, तब कोई दिक्कत ही नहीं, यह जो ratio है, यही इनका क्या हो जागा, individual efficiency, तो A का जो efficiency है, यह 4 है, A efficiency की बात करने, और B का जो efficiency है, कितना हो गया आपका, 5, तो A को time कितना लगेगा, और इसको time कितना लगेगा, 100 unit काम करना है, तो 20 days लगेगा, तो answer क्या आगया है, कि A को लगा 25 days, B को 20 days, C को 30 days, 42 देखेंगे, कुछ नवा 42 में है, कि 40 में जो यह काम को 30 दिन में complete करते हैं, उन्होंने एक साथ काम करना शुरू किया, और हर एक 10 दिन के बाद 5 लोगों ने काम छोड़ दिया, हमें बताना है, कितना दिन में काम complete हो जाएगा, एक बात बताईए, अगर 40 इनसान काम करते हैं, तो 30 दिन म हो जाएगा, तो हम बोल सकते हैं कि देखो, टोटल वर्क ना 1200 माल लो, होई दिकत नहीं, बोले कि ठीक है, चलेगा, अब जो टोटल वर्क 1200 है, यह कैसे हो रहा है, हर एक 10 दिन में 5 लोग काम छोड़ के जा रहे हैं, तो पहला 10 दिन 40 लोगों ने काम किया, बोले कि किया है, फिर 35 के बाद किया, फिर बोले कि 30 लोगों ने काम किया होगा, और यह सिलसिला ऐसे ही चलता रहे है, ठीक है, कोई समस्या नहीं है, अब यह कहां तक जाएगा, यह देखना है, अगर हमारे पास option रहता है, तो चीज़े करना आसान होती, otherwise हम इसके पास पहुंचने का कोशि करते हैं, 40 गुणा 10 कितना हो गया है, 435 गुणा एक कितना हो गया है, 350 और a कितना हो गया, 300, इन तीनों को जो रहेंगे तो 1050 हो गया, माहन लेते ह। और 25x का वैलू कितना होना चाए है 10 पचास च ला गया तो देशू एक सक का वैलू कितना आ गया च्छे तो आखरी में जो है 6 ड़ी टाक कीया लोगों लोगों यह तो बाथ समझ में आगे supply Tree cri Totall Days कितना हो गये तो अगर हम बोले तो दस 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 तीस और पांच पैंतीस पैंतीस नहीं 36 ना तो 36 डेज इस question का सही answer आगे चलेंगे question number 43 की बारी है इसमें बोला है कि 60 जो है वह 40 दिन में काम करते हैं एक साथ काम स्टाट करें हलेके 10 दिन के बाद यह आपका 42 एंड अच्छा नहीं नहीं अंतर बात सेमी यह सेमी टाइप का question है आप देख लीजिए यहां पर टोटल वर की कितना हो जाएगा 60 इंटू 40 जिसको आप बोल सकते हैं 2400 यह 2400 काम कैसे हो रहा है हर एक 10 दिन में 5 लोग काम छोड़ रहे हैं तो पहला 10 दिन 60 लोगों ने काम किया है उसके बाद 55 लोगों ने काम किया फिर 50 लोगों ने काम किया 2400 तक जाना है आपके जिए पचास लोगों ने 10 दिन तक काम किया फिर 45 लोगों ने 10 दिन तक काम किया फिर 45 लोगों ने 10 द 550 और 450 मिलके 1000 हो गया और ये दुनों मिलके कितना हो गया 1100 टोटल 1200 काम हो चुका है तो जाहिर सी बात है 40 लोग 10 दिन तकाम नहीं करेंगे क्योंकि ऐसा करने से 400 काम हो जाएगा और 200 दिन तकाम किया है तो 40x का वेलु यहां से कितना रहे 300 x का value कितना आ जाएगा 30 बटा 4 को आप लिख पाएगा 15 बटा 2 15 by 2 days अब total कितना होगे total total का value यहां से देखें 10 20 30 40 तो 40 प्लस 15 by 2 days को लिख सकते हैं 7 and 1 half तो यह आ गया 47 पुर्णा के एक बटा 2 days इतना दिल लगेगा काम को करने ठीक है अगला question पर चलेंगे question number 44 इसमें है कि 30 33 जो है 30 दिन में काम कर रहे है 44 में ने काम start किया है हर एक दिन एक एक पंदा काम छो रहा है तो minimum number of days कितना लगेगा काम को करने में ठीक कोई बात नहीं total work फिर से माल नहीं जी यहां पर 33 लोग 30 दिन में काम कर लेंगे तो 33 99 हो गया total अब यह 990 काम करना है चालिस लोगों ने 44 लोगों ने start किया तो पहला दिन 44 काम करेगा फिर 43 ऐसे ही करकर के जाएगा तो माल लेते हैं आपना एक तक गया से क्योंकि हमें तो पता नहीं है न इसे डॉड़ डॉड़ करके कितना दिन तक साएगा अगर एक प्लस दो प्लस डॉड़ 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 प्लस 44 अगर हम इन सब को एड करें तो यह कितना हो जाएगा 44 गुणा 45 बटा 2 ये कितनी बर होगे या 22 बर में 22 पचे 110 और 288 और 1199 तो 990 exactly आगे मतलब कि प्लस डॉट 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 तक ये जाएगा तो आप देखें एक से लेकर 44 से स्टार्ट किया था फिर 43 हुगा आए से करकर के गया एक तक गया है तो क्या हम बोल पाएंगे कि टोटल डेज जो होगा या टोटल डेज एक इतना हुगा एक से लेकर 44 तक 44 डेज आ गया तो इसकोशन का सही आंसर है 44 डेज कम से कम इतना दिन तो लगेगा बारी है कोशन नबर 45 कि इसमें देखेंगे तो एक ग्रूप ओफ मेन ने डिसाइड किया है कि एक काम को चार दिन में करेंगे लेकिन 20 जो है लोग और डेली ड्रॉप आउट हो रहे है तो बताना है find the men who are in the work initially तो initially कितने लोग काम कर रहे है तो मालने जीए लेट total number of men जिसने initially काम स्टार्ट किया वो क्या है M अब इन्होंने चार दिन में काम कंप्लेट करने का जिम्मा लिया है तो total work कितना हो जाएगा भाई बोलेंगे 4M हो जाएगा 4M work करेंगे पहला दिन कितने लोगों ने काम किया M दूसरे दिन M-20 लोगों ने काम किया है फिर तीसरे दिन M-40 लोग काम करेंगे फिर ऐसे करके काम चलता लएगा 7th day के end में हुआ है तो 7 दिन जो है M-20 छक्का 120 इतने लोग काम करेंगे अब यहां से देखिए 4M का जो वैलू है कितना आ गया एक दो तीन चरपा सेवन आ गया है और बीस चालीस करके 120 तक आपको एड करना है मतलब first term plus last term और number of terms by 2 इतना ही होता है यह सम देखेंगे अच्छा माइनस सम कॉमन लेते हैं माइनस कॉमन लेने से आएगा 20 जोर 40 जोर डॉट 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 या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि माइनस 20 कॉमन ले लेते हैं एक जोर दो जोर डॉट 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 छे तक आगे तो यहां से 3m का भेलू कितना आ जाएगा 20 इंटू एक से छे तक आएड करेंगे तो कितना आएगा छे पा ऐसे कर सकते हैं 21 आता है तो 3 से 7 बर में इसलिए m का भेलू कितना हो गया 140 तो 140 लोगों ने काम करना स्टार्ट किया था अच्छा इसके सम में आप इन बाइटू ए प्लस एल का भी यूज कर सकते हैं या एक और होता है एन बाइटू ए प्लस एन माइनस वन इन्टू डी इसका कभ यूज करते हैं हम जब हम अरथमेटिक प्रोग्रेशन का समनी काल रहे हैं ठीक है 45 तक हो गया है डाउट ने जब पूछेगा अभी चलते ह च्छालीस पे च्छालीस में है कि तीन कुक जो है असी बर्गर बनाना है इनको जिम्मा मिला है भाईया कि मिलके असी बर्गर बना दो जिए अर्ड़ नोन तो मेंग 20 पीशिज एवरी मिनट बई वर्किंग तुगेथर अगर तीनों मिलके एक साथ काम करेंगे तो फिर एक मिनट में वलग बीस बर्गर बना देंगे पहला कुक ने अकेले काम करने स्टार्ट किया एन 20 पीस एन में 20 पीस एविंग वर्क्ड फोर सम्टाइम मोर दें थ्री मिनट मत्तार तीन मिनट से थोड़ा ज्यादा टाइम लिया और इसने बीस बर्गर बना दिया कोई बात नहीं बाकी का काम जो है 2nd & 3rd कुक ने मिलके किया है और टोटल जो है 8 मिनट लगा है काम को कंप्लीट करने में तो हमें बताना है कि कितने चाइम में पहला जो है वह 160 बर्गर बना दे यही बात है आईए देखते हैं यहां पे जो सबसे खास बात है जो आपको ध्यान देना है व कुक को तो इनका जो efficiency है यह क्या है आपका 20 piece per minute या फिर 20 efficiency बोल सकते हैं अगर हमें किसी भी तरह A, B & C का efficiency अलग से पता चल जाए किसी unknown के टर्म में फिर हम क्या करें उसको add करके और 20 के equal कर दे तो रास्ता मिल सकता है है ना आईए देखिए question में बोला है कि A ने 3 minute से थोड़ा ज्यादा तक काम किया है तो माल लेते हैं कि A जो है कितने देर तक काम किया worked for 3 plus x minute क्योंकि 3 minutes से थोड़ा ज्यादा दिया है तो देखिए A जो है 3 plus x minute काम करके कितना burger बनाया है 20 burger बनाया है इसका efficiency कितना हो जाएगा efficiency मतलब एक मिनट में कितना बनाएगा एक मिनट में 20 बाई 3 प्लस X बर्गर बनाएगा बोले कि बात तो सही है बताइए इन लोगों ने कितना बर्गर बनाने का जिम्मा लिया है बोले कि 80 बर्गर इसमें से A तो 20 बर्गर बना दिये बाकी का जो है वो क्या B and C मिलके बनाएंगे बोले कि बिल्कुल से लेकिन B and C के पास टाइम कितना है टोटल आठ मिनट यहीं टाइम मिला है इन लोगों को देख रहे हो ना किधर दिया इधर ही तो दिया था टोटल 8 मिनट 8 मिनट में 3 पलस X मिनट तो A लेके गया तो इनके पास जो टाइम बचा है 5 माइनस X मिनट बचा है और इस 5 माइनस X मिनट में इनने 60 बर्गर बनाना है तो इनका Efficiency कीतना हो जाएगा 60 डिवाडिर वाइव 5 माइनस X हमें A का Efficiency पता चल गया B प्लस C का efficiency पता चल गया और A आपको पता है कि A प्लस B प्लस C का जो efficiency है कितना है 20 यहां से हम बोल पाएंगे कि 20 बाइ 3 प्लस X जोर 60 बाइ 5 माइनस X का value 20 है बिल्कुल सही बोल सकते हैं यह 3 बार में एक बार में cross multiply करके सब काम कर लेते हैं तो 5 5 माइनस X जोर 9 प्लस 3 X का value आजाएगा 15 प्लस 2 X माइनस X स्क्वार इतना ही आ रहे ना 15 माइनस 3 हाँ तो भाई मेरे यहां से आएगा X स्क्वार इधर आजाएगा 2 X and 2 X तो cancel हो गया 9 5 14 15 में से 14 आगया X स्क्वार का value 1 है तो X का value 1 आगया मतलब A ने कितने दिन A ने कितने देर के लिए क्याम किया था 4 मिनट के लिए क्याम किया था 4 मिनट में इसने 20 बरगर बनाया है तो 160 बनाने के लिए 160 बनाना है तो 8 से गुना करना परेगा इसमें 8 से गुना कर देंगे 32 मिनट लगेगा तो अगर A को आप 32 मिनिट्स देते हैं तो आपका 160 बर्गत बना देगे उमीद यह चीज आपको समझ में आई होगी कोश्चन तोरह सा कॉम्प्लिकेड़ था लेकिन अगर आप सलीके से सोचेंगे तो असानी से कर पाएंगे चल जाएं कोश्चन आप 47 के पास 47 में है कि A प्लस B मिलके काम को 6 दिन में करते हैं कितने दिन में वे लोग अकेले काम करेंगे अगर A प्लस C जो है काम को दो पुर्णा केकवटा दो दिन कम में कर सकते हैं जितना B एन प्लस C ने लिया है डे टूगेदर complete the work in 5 दे कहने का मतलब आये देखिए कि A प्लस B और फिर A प्लस B प्लस C अगर A प्लस B करता तो 6 देज लगता ए प्लस B प्लस C करता तो 5 देज लगता टोटल काम कितना हो गया बोलें कि टोटल काम तो आपका हो गया है 30 a plus b जो है आपका कितना इसका efficiency 5 है a plus b plus c का efficiency कितना आ रहा है बोले हैं कि इसका तो 6 आ रहा है तो आप बताए c का efficiency कितना है c का efficiency हो गया है आपका 1 ठीक है क्योंकि a plus b का 5 है और a plus b plus c का 6 है तो c का efficiency 1 हो गया अभी जो question में दिया है वो क्या दिया है कि हमें बताने कि a plus c कितने दिन में काम को complete कर पाएंग in how many days the same work is done by done they alone do the same work मतलब वो लोग अलग-अलग काम की हैं तो कितना time लगागा अगर a plus c काम को complete करने में b plus c से कितना दो पुर्णां के एक वटा दो दिन कम का time लेता है कोई दिकत नहीं आइए देखें c का अगर efficiency 1 है तो c को time कितना लगेगा हम बोल सकते हैं कि c अकेला करता इसको 30 days लगता और 30 days में काम को complete कर लेता अभी हमें a plus c and b plus c को लेके काम करना है है ना आइए देखते है यहाँ a plus c हो गया a b plus c होगे हमें पता है कि इनका जो efficiency है c का एक इतना है 1 है तो अगर a plus c देखें तो इसका efficiency क्या आएगा आप अगर हम ऐसे देख लें कि x01 अगर a का efficiency आपने x मान लिया है और b plus c को अगर आप देखेंगे a plus b का efficiency 5 होना चाहिए अगर a का efficiency यहाँ efficiency अगर a का efficiency आपने x माना है तो b का efficiency कितना हो जागा 5-x तो 5-x प्लस 6-x हो गया अभी अगर आप चाहें तो फिर time का use करके भी कर सकते हैं और दूसरा तरीका है कि तुरह स्मार्ट किस करते हैं अगर a plus b का 5 है तो a and b को कुछ efficiency हम divide करके देख लेते हैं आप खुद देखिए किसको कम टाइम लग रहा है बोलेंगे कि a plus c को कम टाइम लग रहा है तो जाहिर सी बात है a plus c का efficiency b plus c से ज्यादा होना चाहिए a को हम ज्यादा value assign करेंगे तो हम x का क्या माल लें x को माल लेते हैं इससे 3 क्योंकि 3 plus 2 5 होगा अच्छा देखिए हमें तुक्का ले रहे हैं गेस करें स्मार्ट गेस करें तो b plus c का efficiency है यहां पर efficiency a हो जाएगा 3 और इनका efficiency कितना हो जाएगा आपका 4 हो जाएगा अगर आप time की बात करें तो 30 बटा 4 हो जाएगा यह 30 बटा 4 कितना होता है यह आपका 7.5 days और यहां पर हो जाएगा 30 बटा 3 जो कि हो गया 10 days अगर इसके बीच का difference धाई दिन हुआ यह 2.5 days difference आ रहा है मतला हमारा जो assume करना था हो सही था अगर assume करना सही है तो भाईया efficiency के लिए अगर देखे तो a का efficiency 3 हमने मान लिया था और b का 2 और यह मानना सही भी था तो time कितना लगेगा a को time लगे 30 बटा 3 10 days और b को लगे 30 बटा 2 15 days तो हो गया a को लगेगा 10 days b 15 days and c 30 days यह था कितने दिनों में एक पूरुस और दो महिलाएं उस काम को कर पाएं तो जो total work है अगर 4 पूरुस करेंगे पूरुस का मतलब men तो six days लगेगा अगर तीन महिलाएं women करेंगी तो इनको 16 days लगे यही है न चोचार के 24 और यहां पे 68 तो दो बार में चला जाएगा तो men by women यहां पे efficiency का ratio हो गया है दो बटा एक efficiency का ratio हम इसलिए निकाल रहे हैं ताकि हम total work निकाल सकें अभी total work कितना होगा यहां देखे 24 एम या 48 women तो 24 into 2 48 आ गया है total work अब जो time निकलना है time निकाल लेजी काम करना है 48 किनको करना है एक पूरुस और दो महिलाओं को तो 48 बटा एक पूरुस का efficiency दो है दो महिलाओं का efficiency हो जागा दो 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 चार आंसर आगा है की बात हो रही है अगर पूरुस और बच्चों की बात हो रही है तो महिलाओं को consider करना जरूरी नहीं तो जो total work है दोस्त वह दो को पूरुस तीन दिन में कर सकते हैं और इसी काम को ऐसे तो हम लिख दे रहे हैं कि तीन महिलाओं जो है चार दिन में करेंगे और और चार बच्चे जो है यह आपका छे दिन में करेंगे लेकिन हमारे काम का है तो इन दोनों कर compare करेंगे तो 6 M का value कितना आ रहा है 24 C तो M by C आ गया है 4 by 1 अगर 4 by 1 है तो total work के क्या है आपका 6 M मतलब कि 24 हमें निकलना है time कितना होगे 24 काम करना है एक पूरुस और दो बच्चे पूरुस का efficiency 4 है बच्चों का efficiency को जाएगा दो दो बच्चे है तो आ गया 4 days कोशन का सही आंसर आ गया 4 days अगला देखेंगे कोश 10 दिन में 26 पूरुस और 48 महिलाएं दो दिन में करेंगे तो 7 पूरुस और 3 महिलाएं कितने दिन में करेंगे आईए देखिए इस ट्राइब के कोश्चन में अराम से total work निकाल लिए 6 पूरुस और 8 महिलाएं या women मिलके करेंगी तो इनको लगेगा 10 days और यही 26 men and 48 women करेंग इनको लगेगा 2 days बस अराम से compare कीजिए यहां से देखेंगे तो 60 M plus 80 W का value आ रहा है 52 M plus 96 W और यहां से देखेंगे तो 8 M आ जाएगा का value है 16 W men by women का efficiency का ratio फिर से आगया है 2 बटा एक अगर दो बटा एक आया है तो total work निकाल लीजे total work के कितना होगा 60 M plus 80 W मताँ 120 plus 80 200 चीक है कोई दी करते ही 200 total work होगे अभी जो आपको time निकालना है वो निकाल लेंगे 200 काम करेंगे कितने 7 पुरुष और 3 महिलाएं तो 200 बटा 7 पुरुष का मतलब efficiency 14 3 महिलाएं का मतलब 3 तो answer आगया है 200 बटा 17 days और है इस question का सही answer आगे देखेंगे आर यह question number 51 की 51 में है कि आपका 12 पुरुष और 18 बच्चे मिलके 10 दिन में काम करेंगे 3 पुरुष 18 महिलाएं मिलके चाब बच्चे नहीं महिलाएं थे बारह दिन में करेंगे तो कितने दिन में 2 पुरुष और 3 महिलाएं करेंगे पीछले type का ही question है इसमें क्या करना है total work निकलने है अगर 12 पुरुष और 18 महिलाएं मिलके काम करेंगे तो इन्हें लगेगा 10 दिन तीन पुरुष और 18 महिलाएं मिलके काम करेंगे इन्हें लगेगा 12 दिन तो यहां से cross multiply करेंगे 120 men plus 180 women का value आगया है 36 M plus 12 98 96 and 12 9 21 216 women होगा मैं नहीं ठीक है 216 women कोई दिकत नहीं अभी 120 में से 36 गया कितना बचेगा आपका 84 और 216 में से 180 गया कितना बचेगा 36 women तो यहां से men and women का efficiency का यहां पर महिलाओं की efficiency ज्यादा है अभी जाएक देखें टोटल वर की कितना होगा 12 पुरुष प्लस 18 महिला है तो बारतिया तो टोटल वर की कितना हो गया है आपका 18 बारतिया 36 अठरह महिला है तो 80 और 56 तो यह आपका आगया 1620 अभी टाइम निकाल लेते हैं 1620 काम करना है किसको दो पुरुष को तो दो ती आई छे तीन महिलाओं को तो तीन सत्ते 21 यहां से एक छे दो जीरो बटा 27 27 साच्छक 42 और छोदुना बारतिया 16 60 डेस हो गया इस पोश्चन का सही आंसर तो इसमें आपको क्या करना होता है बस टोटल वरक निकालना है जितना कॉम्बीनेशन है सबसे कॉम्पेर करेंगे बाद में फिसेंसी का रिच्व निकल के टोटल वरक निकाल लिया फिर जो करन करते हैं अभी कोश्चन 92 के पास 52 में कि दो पुरुष काम को तीन दीन में करते हैं जबकि तीन महिला यह उसकाम को चार दिन में करेंगे तो हमें बतान 04 एक बादो बाद करें तो चर बच्चे इन है यहां से देखिए, टोटल वर्क के लिए आ गया है, 6M equal to 14 women equal to 26 बच्चे, अब यहां से आप efficiency का ratio ले सकते हैं, तो माल लेते हैं इसको 24-6, अगर 24 मान के चल रहे हैं, तो पुरुष का efficiency कितना आ गया है, 4 का, महिलाओं को हम W से लिखेंगे न, women, women का efficiency है 2 का और बच्चों का efficiency है 1 का, और ध्यान रहे है, total work हमने कितना जूम कर लिया है, 24, क्योंकि 24 मान लिया है, अभी जो time निकलना है, time आप निकाल पाएंगे, 24 work करना है, एक पुरुष, उसका efficiency 4 है, एक महिला, उसकी efficiency 2 है, दो बच्चे है, उसका efficiency हो जाएगा, 2, 4, 2, 6, दो आठ, तो answer आगे, 3 days, तो सब मिलके, 3 दिन में काम कर पाएंगे, यह तो 52, आगे चलिए 53 पे, 53 में देखेंगे, तो यहाँ पर ही बोल रहा है, कि there is sufficient for 400 solders, मतलब कि एक जो 50 है, उसमें 400 जवानों के लिए परियापते खाना है, वो लोग कितने दिन खा सकते हैं, 32 दिन खा सकते, 28 दिन के बाद, 280 लोग चले गए, तो हमें बताना है, कि for how many days will the rest of the food last, for the rest of the soldier, 28 दिन तक तो सब लोगों ने खाना खाए, फिर 280 लोग चले गए, तो अभी बताना है, कि बागी का जो खाना है, वो कितने दिनों तक और चलेगा, यहाँ पर आपका 32 नहीं, 31 दिन खा हुआ है, यह बाद ध्यान दे, तो एक बात बताईए, अगर 280 soldier नहीं जाते, तो क्या होता, बोलाइं कि देखो भाईया, टेंट में तो खाना था, वो 400 लोगों का था, 28 दिन तक उखाए, जम के खाए, अगर नहीं जाते, तो बाकी का जो 3 दिन है, remaining 3 days, क्योंकि 31 दिन क का खाना था, 28 दिन तक खा गए, तो remaining 3 days भी 400 लोग मज़े से खाते, लेकिन हुआ क्या है, हुआ ए है कि 280 लोग चले गए, तो जो 400 लोगों का खाना था, 3 दिन का, अब केवल 120 लोग खाएंगे, तो माल लेते हैं, 120 लोग एकस दिन तक खाएं, ए गया गया, 3 से 4 बर में, X क समझ रहे, तो जो खाना 3 दिन तक चलता, अब ओ 10 दिन तक चलेगा, तो 54 पे, 54 में बोला है कि, 1600 जवान जो है, 50 दिन तक खाना खा सकते, और हर एक इनसान जो है, वो 900 ग्राम हर दिन खाना खाता है, 40 दिन के बाद 400 जवान नों ने कैम्प छोड़ दिया, Now, for how many days will the rest of the food last for the rest of the soldier, अगर हर एक लोग 1000 ग्राम खाना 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 स्टार्ट करते, पहले लोग 900 ग्राम खाना खाता थे, इनसर नहीं लेना है, सबको हम ग्राम में एक विट कर देंग, आंसर आजाएक, एक बात बताईए, 1600 जवान जो है, वो 50 दिन तक खाना खा रहे थ अगर ए जवान नहीं जाते, तो जो बाकी का जो दस दिन है, दस दिन भी टोटल 1600 जवान ही खाते, क्योंकि 50 दिन का खाना खाना था, 40 दिन के बाद ये लोग जा रहे हैं, नहीं जाते तो क्या होते हैं, नहीं जाते तो ये 1600 जवान जो है, ए बाकी का जो दस दिन है, वो ख हुआ है लेकिन हुआ किया 400 जवान चले गए तो अभी बचे कितने 1200 जवान ही बचे 1200 जवान जो है मान लेते हैं एक से दिन और खाना खाएंगे लेकिन अभी जो है यह लोग खाजार गराम करके खाने लगे रहे 900 गराम करके खा रहे थे तो ए है remaining food और ए है आपका consumption new rates जो इक्वार रहे दोनों के equal कर देंगे तो दो 0 से दो 0 चलने जाएगा यहां पे 3 0 से 3 0 चलने जाएगा चार तीय बारह चर्चव का सोल तीन तीय नव एक्स का भेलू आगे है टुवेल्व डेज तो जो खाना दस दिन तक चलने वाला था और वो बारह दिन तक चलेगा